नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं रचा शर्मा। सीमांचल मेरा या सीमांचल तेरा, दरअसल ये सवाल बिहार की सियासत में इस वक्त केंद्र बिंदु के तौर पर उभर रहा है। वो इसलिए क्योंकि अब तीसरे फेज के लिए मतदान होने हैं और ऐसा माना जा रहा है कि सीमांचल क्षेत्र से जुड़े ज़्यादातर इलाके तीसरे फेज में आते हैं। हालांकि इस बार जो मतदान होंगे वो उसमें कोसी, मिथिलांचल और सीमांचल ये तीनों क्षेत्र हैं, लेकिन बिहार के जितने भी मान्यता प्राप्त दल हैं उनके नेताओं की तरफ से ये दावे किए जा रहे हैं कि सीमांचल तो मेरा है भैया, सीमांचल पे तो मेरी पकड़ है, तो जीत मेरी पार्टी की होगी। चिराग पासवान ये कह रहे हैं कि सीमांचल पर तो एलजेपी की पूरी पकड़ है। बीजेपी कह रही है कि सीमांचल में बीजेपी के अलावा कोई जीत ही नहीं सकता। जेडीयू के कुछ ऐसे ही दावे हैं। ऐसे में ये तो देखना बहुत ही दिलचस्प होगा कि आखिर टक्कर कितनी जोरदार है और बाजी कौन मारता है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि जिस सीमांचल को लेकर इतनी बहस हो रही है, इतनी बातें हो रही है, सबकी तरफ से ये दावे किए जा रहे हैं कि सीमांचल मेरा है, आखिर वो सीमांचल किसका है, आखिर वहां के सियासी समीकरण क्या कुछ कहते हैं, हम आपको एक एक कर बताने की कोशिश करते हैं। बिहार विधानसभा चुनाव के लिए अंतिम और तीसरे चरण के लिए चुनाव प्रचार का दौर गुरुवार को समाप्त हो रहा है। अंतिम चरण में 15 जिलों के 78 विधानसभा क्षेत्रों के लिए मत डाले जाएंगे। इस चरण के चुनाव में कुल 1208 उम्मीदवार मैदान में हैं। इन सभी सीटों पर 7 नवंबर को मतदान होने हैं। सबसे ज्यादा 28 उम्मीदवार मुजफ्फरपुर विधानसभा क्षेत्र से हैं। सबसे कम 9 उम्मीदवार जोकीहाट, बहादुरगंज, त्रिवेणीगंज और ढाका विधानसभा सीट पर मुकाबले में हैं। वाल्मीकि नगर लोकसभा सीट के लिए होने वाले उपचुनाव के लिए इसी फेज में वोट डाले जाएंगे। यहां 7 उम्मीदवार मैदान में हैं। आखिरी चरण के चुनाव में मुस्लिम बहुल सीमांचल तो यादव बहुल कोसी और ब्राह्मण बहुल मिथिलांचल की कुछ सीटों पर चुनावी संघर्ष होना है। राज्य के 15 जिलों में होने वाली तीसरे चरण के आम चुनाव में पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज, सहरसा, दरभंगा, वैशाली, मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर शामिल हैं। इस फेज में महागठबंधन की ओर से आरजेडी 46 सीटों पर तो 25 सीटों पर कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। सीपीआई माले 5 और सीपीआई ने 2 सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे हैं। वहीं एनडीए की ओर से जेडीयू सबसे अधिक सीट सैंतीस सीटों पर चुनाव लड़ रही है। बीजेपी के 35 प्रत्याशी मैदान में हैं और वीआईपी की पांच और हम भी एक सीट पर चुनाव लड़ रही है। इसके अलावा असदुद्दीन ओवैसी की एआईएमआईएम ने करीब दो दर्जन सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। साल 2015 के विधानसभा चुनाव में महागठबंधन के संग रहते हुए जेडीयू ने 17.31% वोटों के साथ 23 सीटें जीती थी, जबकि आरजेडी 16.30% वोट के साथ 20 सीटें अपने नाम की थी। कांग्रेस को 8.38% मत के साथ 11 सीटें मिली थी। बीजेपी 25.79% वोट के साथ 20 सीटें जीती थी। हालांकि एलजेपी को 3.81% वोट तो मिले थे, पर वो खाता भी नहीं खोल सकी थी। इसके अतिरिक्त अन्य को तीन सीटें मिली थी और सीपीआई माले को एक सीट पर जीत मिली थी। अब आपको बताते हैं कि 78 विधानसभा क्षेत्र कौन-कौन से हैं और जहां से जो प्रत्याशी हैं वो चुनावी रण में उतर रहे हैं। वाल्मीकि नगर, रामनगर, नरकटियागंज, बगहा, लौरिया, सिकटा, रक्सौल, सुगौली, नरकटिया, मोतिहारी, चिरैया, ढाका, रीगा, बथनाहा, परिहार, सुरसंड, बाजपट्टी, हरलाखी, बेनीपट्टी, खजौली, बाबू बाबू बरही, बिस्फी, लौकहा, निर्मली, पिपरा, सुपौल, त्रिवेणीगंज, छातापुर, नरपतगंज, रानीगंज, फारबिसगंज, अररिया, जोकीहाट, सिकटी, बहादुरगंज, ठाकुरगंज, किशनगंज, कोचा धामन, अमौर, बायसी, कस्बा, बनमनखी, रुपौली, धमदाहा, पूर्णिया, कटिहार, कदवा, बलरामपुर, प्राणपुर, मनिहारी, बरारी, कोढ़ा, आलमनगर, बिहारीगंज, सिद्धेश्वर, सिंहेश्वर, मधेपुरा, सोनबरसा, सहरसा, सिमरे, बख्तियारपुर, महिषी, दरभंगा, हायाघाट, बहादुरपुर, केवटी, जाले, गायघाट, औराई, बोचहा, सकरा, कुढ़नी, मुजफ्फरपुर, महुआ, पातेपुर, कल्याणपुर, बारिसनगर, समस्तीपुर, मोरबा और सरायरंजन। तो ये है कुल 78 सीटें जिन पर चुनाव होने हैं, जहां जिस सीटों के लिए मतदान होने हैं। हालांकि सभी पार्टियों की तरफ से ये दावे किए जा रहे हैं कि सीमांचल क्षेत्र उनमें आता है और वहां पर उनकी पैठ है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि मिथिलांचल, कोसी और सीमांचल वाले इस विधानसभा क्षेत्र में आखिरकार जीत किसकी होती है। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।